नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS20INDIA और मैं हूं आपके साथ नीता जोशी।
कोटा जिला मुख्यालय पर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया के द्वारा कोटा में कांग्रेस पार्टी के प्रति दिए गए विवादित बयान से आक्रोशित जिला कांग्रेस महामंत्री विपिन बरथुनिया, सचिव और पार्षद साजिद खान लालाभाई, कांग्रेस नेता अजय भान सिंह शक्तावत ने रामपुरा कोतवाली के सामने सतीश पूनिया का पुतला दहन किया। प्रदर्शन में कांग्रेस जनों का आक्रोश इतना था कि उन्होंने अपना आक्रोश सतीश पूनिया के पुतले पर जूतों से मारकर उतारा, उसके बाद पुतला दहन किया। इस मौके पर कांग्रेस नेता अमित धारीवाल ने कहा कि भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया अपने मुख्यमंत्री बनने के सपने को साकार करने के लिए कांग्रेस पार्टी के प्रति विवादित बयान दिया, जिसका कांग्रेस का हर एक कार्यकर्ता पुरजोर विरोध करता है और उन्होंने ऐसा विवादित बयान देकर जता दिया कि उनका मानसिक संतुलन कांग्रेस के विकास कार्यों को देखते हुए बिगड़ चुका है और उन्हें इसका इलाज कराने के लिए मनोचिकित्सक के पास जाना चाहिए। धारीवाल ने कहा कि पुनिया जी स्वयं मनोचिकित्सक के पास चले जाएं, अन्यथा अगली बार कांग्रेस के कार्यकर्ता ही पुनिया जी की कौन मनोचिकित्सक के पास ले जाएंगे। शहर जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष रविंद्र त्यागी ने कहा कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया कांग्रेस पार्टी के प्रति दिया गया बयान उनकी मानसिक विकृति को दर्शाता है और उन्होंने कांग्रेस पार्टी का नहीं उन सभी महापुरुषों का अपमान किया है जिन्होंने देश की आज़ादी में अपना सब कुछ न्योछावर कर दिया। सतीश पूनिया के इस बयान को पूरे राजस्थान का ही नहीं अपितु पूरे भारत देश का नागरिक माफ नहीं करेगा। जिला कांग्रेस महामंत्री विपिन बरथुनिया ने कहा कि भाषा प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया कांग्रेस पार्टी के प्रति उल्लू जुनून बयानबाजी कर सी ग्रेड मूवी के फिल्मी एक्टर की तरह काम कर रहे हैं, जो सुर्खियां बटोरकर अपना नाम करना चाह रहे हैं, पर कांग्रेस का कार्यकर्ता सतीश पूनिया को माफ नहीं करेगा और कोटेशन नहीं पूरे राजस्थान में सतीश पूनिया जहां भी जाएगा वहां से उल्टे पांव वापस आना पड़ेगा। पुतला दहन कार्यक्रम में मुख्य रूप से सेवादल प्रदेश सचिव अमित सूद, वरिष्ठ कांग्रेस नेता सुखदेव प्रजापति, अरुण भार्गव, प्रदीप सुमन, डॉक्टर विजय सोनी, असलम बेग, पार्षद चंदू स्वालेखा, कौशल्या सैनी, सुनील शर्मा, संजीव जैन, इरफान धोसी, अख्तर अहमद, चेतन मेवाड़ा, माया जैन, शकीला बानो, वीना सिंह गहलोत, अकरम भाई, दीपक शर्मा, ललित सरदार, अनिल दीप चंदानी, दिलीप माधवानी, विकास माधवानी, रवि बरथुनिया, प्रतीक सैनी, रमेश सुमन, जावेद शेरवानी, पंकज लोधा, दिलीप समस्त कांग्रेस जन उपस्थित रहे। संवाददाता दुष्यंत सिंह गहलोत की रिपोर्ट।